जादूई मुर्गी जब दुखी होकर खेत में बैठा था तभी वहाँ से एक बुज़र्ग चाचा गुजर रहे थे बेटा, क्या हुआ? तुम इतने दुखी क्यों हो? आप कौन हैं? वो सारी बाते छोड़ो तुम इतने परेशान और दुखी क्यों हो? क्या मैं तुम्हारी कुछ मदद कर सकता हूँ? बोलो मेरी गरीबी ही मेरे दुख का कारण है मैं कितनी भी मेहनत करूँ पैसे कम ही पड़ते हैं बच्चों की पढ़ाई खाना, पीना ये सब कैसे होगा? चाचा ने अपनी टोक्री में से एक मुर्गी निकाली ये लो ये मुर्गी तुम्हारी करीबी दूर करेगी वो कैसे? इस मुर्गी को पाल कर क्या मेरा दुख कम होगा? बेठा, ये मुर्गी कोई मामुली मुर्गी नहीं है ये एक जादुई मुर्गी है ये रोज तुम्हें एक सोने का अंडा देगी, लेकिन याद रहे, जिस दिन तुम्हारा लालज बढ़ जाएगा, उस दिन से तुम्हारा बुरा वक्त फिर से शुरू हो जाएगा राघप बहुत खुश हुआ, वो मुर्गी लेकर खर आया, मुर्गी रोज एक सोने का अंडा देती थी जिसे राघप सोनार को बेच देता और घर के लिए ज़रूरी चीज़े खरीद लाता था धीरे धीरे वो अमीर होने लगा, अब वो बहुत खुश था, उसके परिवार का खर्चा बहुत आसानी से चलने लगा था और उसके पास बहुत सारा धन था, उसने उस धन से एक बहुत बड़ा घर खरीद लिया और उसमें कई नौकर चाकर रख लिये, गाय बैल, और खेती के लिए एक बहुत बड़ी जमीन भी खरीद ली एक दिन राघव और उसकी पत्नी ने सोचा कि यह मुर्गी हर रोज एक ही अंडा देती है, तो जरूर इसके पेट में धेर सारे अंडे होंगे अब तक राघव भी उस बुजर्ग चाचा की बात भूल चुका था उन दोनों ने मिलकर तैगिया कि क्यों न हम आज ही सारे अंडे निकाल ले और रातो रात बहुत अमीर बन जाए राघव जल्दी जाकर उस सोने के अंडे देने वाली मुर्गी को पकड़ लाया और उसने उसे मार दिया, लेकिन उसने देखा कि मुर्गी के पेट में था कुछ नहीं था और पिचारी मुर्गी भी मर चुकी थी राघव सोचने लगा अब तो हर रोज मिलने वाला सोने का अंडा भी नहीं मिलेगा और तब वो दोनों बहुत ही परिशान और दुखी हो गए और तब ही राघव को उस चाचा की बात याद आ गई उसे अपनी गलती का हैसास हुआ लेकिन तब तक तो बहुत देर हो चुकी थी इससे हमें यही सीख मिलती है लालज बुरी बला है देर से पच्चतावा करके हम नुकसान से नहीं बच सकते भी स्सेटी